नमस्कार, News Danka के वार्तालाप में आपका स्वागत। आज हमारे साथ जो मेहमान है उनका परिचय बहुत विस्तृत है और ये एक ऐसा व्यक्तिमत्व है जो अर्थनीति, राजनीति और कानून इन तीनों विषयों का विशेषज्ञ है। हमारे साथ है M.R. Venkatesh जी। वेंकटेश जी नमस्कार।
नमस्ते नमस्ते।
इस प्रेमाइसिस में आप बहुत बार आए, लेकिन इंटरव्यू का मौका आज पहली बार मिल रहा है।
मुझे भी बहुत प्रश्न हुई है यहाँ आके, बहुत दिन से आना चाहता था और आने का आज मौका मिला। भगवान का भाई बहुत ही आभार हूँ।
तो शुरुआत हम आपकी जो एक किताब की जर्नी है, आपने जो कई किताबें लिखी है उस प्रवास के बारे में करेंगे। हाल ही में आपकी एक नई किताब आई, retaining balance the eternal journey, क्या विषय है और इस किताब के बारे में हम जानना चाहेंगे, और उस किताब के साथ आपके इसके पहले जो किताब आई है और उसकी बहुत चर्चा हुई, उनके बारे में भी आप जरा हमें प्रेक्षकों को बताइए।
ये जो किताब है रिटेनिंग बैलेंस द एटर्नल में अंग्रेजी में है, इसमें मैं पाश्चात्य अर्थशास्त्र जो ढांचा है उस पर मैंने भाई बड़ी सवाल उठाए हैं।
जी। हम्म।
आ, लोग ये मानते हैं कि अर्थशास्त्र कोई बड़ा एक चीज़ है जो हम हमारे समझ में नहीं आएगी और हम समझ समझने के लिए भी हम चेष्टा नहीं करते हैं। लेकिन सबसे बड़ा एक मुद्दा है फैमिली। फैमिली ही इकोनॉमी को रन करती है। जहां में एक आ, मेल होगा, फीमेल होंगे, बाप होगा, माँ होंगी, तो इसी इसी पर तो सारा दुनिया चलती है।
हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अर्थशास्त्र में फैमिली का कहीं जिक्र ही नहीं होता है। अर्थशास्त्र में ये माना गया कि आप अकेले हैं और आपका कोई किसी और के साथ जो जो कोई भी संबंध होगा उसमें एक इमोशन नहीं है, सिर्फ एक ट्रांजैक्शन के अंतर्गत, एक एक आवश्यक के अंतर्गत आप उनके साथ जुड़े रहेंगे।
जी।
तो इसमें क्या होता है, फैमिली का कितना बड़ा महत्व है। फैमिली सुकून देती है। फैमिली हमको जब भी हम आ, आ, खाने के लिए घर जाते हैं तो हमको घर का खाना मिलता है।
जी।
वहां से लेके आपको बहुत सारे मानसिक तौर पे बहुत कुछ मिलती है जो अर्थशास्त्र के परे है।
जी।
तो इसमें मैंने एक बड़ा मुद्दा लिखा है, फैमिली का मतलब क्या होता है।
हम्म।
फैमिली का ये मतलब होता है कि जब भी आप देखेंगे सौ बच्चा जन्म देते हैं तो उसमें पचास मेल बच्चा होता है, पचास फीमेल बच्चा होता है। यानी कि सौ के सौ, अगर सौ मेल बच्चा होंगे तो सौ फीमेल बच्चा, सौ फीमेल बच्चा होंगे। तो जब पच्चीस साल के हो जाते हैं दोनों, तो एक मर्द के लिए एक लड़की पैदा होती है जो शादी के लिए, शादी के मार्केट में तैयार होते हैं। लेकिन अगर एक मर्द चार महिला से शादी कर लिया
हम्म।
तो तीन मर्द के पास शादी के लिए महिला नहीं रही।
बिल्कुल।
ये तो नेचर के विरुद्ध है,
प्रकृति का बैलेंस बिगड़ जाएगा।
बिगड़ जाए। इसी को हम रिटेनिंग बैलेंस बोलते हैं।
जी।
ये जो बैलेंस बिगड़ गया, आपने सही वक्त शब्द का प्रयोग किया है, तो जब ये संतुलन नहीं रहा, संत हमारे हम तमिल में हम लोग हम तमिल कल्चर को एक ही शब्द में बोलते हैं, ओरुवन को ओरती, एक आदमी के लिए एक महिला।
हम्म।
इसी से सारी जगत की सृष्टि हुई है। और हम इतने सोचते हैं कि इतने सारा हमने आविष्कार किया है साइंस के अंतर्गत, लेकिन सबसे पहला आविष्कार जो सामाजिक तौर पे सामाजिक समाज को सृष्टि करने में अगर कोई एक आविष्कार हो तो वो था फैमिली।
जी।
उसको अगर आप भंग करेंगे, उसको अगर आप उसकी एक मर्यादा, उसका एक मर्यादा है, उसको आप उल्लंघन करेंगे तो समाज का मर्यादा का उल्लंघन होगा। और कितनी भी सरकार उस पर खर्चा करेगी, कितनी भी सरकार उसमें आ, पैसा गवाएगी, तो सरकार समाज को नहीं बना पाएगी।
जी। बिल्कुल।
और इसी पर ही हमारा जो आर्थिक विषय है, तो एक आदमी का अपना एक चाल चरित्र चिंतन पर हम जोर देते हैं, वहां से समाज का एक निर्माण होता है और वहां से राज्य का निर्माण होता है। अगर हम पहली नींव के जो ईंट है उस पर अगर हम थोड़ा ऊपर नीचे टेढ़ा मेढ़ा कर देंगे तो राष्ट्र का कभी निर्माण नहीं होगा।
जी।
इसीलिए हम ये भी चाहते हैं अभी कि हमारा जो संविधान का एक ढांचा है जिसमें हमने राज्य को बहुत ही महत्व दे दिया।
हम्म
हम हम ये भी चाहते हैं कि हम घर में सोएं तो तीन वक्त का अनाज भी सरकार हमको दे दे, तो कैसे देगी सरकार?
हम्म बिल्कुल।
हमारा जो एक एंटरप्राइज होनी चाहिए, हमको जितना काम करना चाहिए, जितना हमको राज्य बनाने में हर एक हर एक इंडिविजुअल का एक दायित्व बनता है।
बिल्कुल।
तो इस दायित्व को हम समझे नहीं और उसको हम बिगड़ दे और उसके बदले हम बोले कि राज्य आपके लिए सब कुछ कर देगा, और उसके बाद जब आपके बेडरूम में आकर अनाज रखने के लिए कोई आता है और बोलते हैं मेरा प्राइवेसी आपने <laughs> भंग कर दिया, तो ये कैसे होगा?
जी। नहीं, आपका जो आपकी जो किताब है वो पाश्चात्य अर्थव्यवस्था पर है, तो वहां की त्रुटि दिखाते समय आपने एक मॉडल भी दिखाया होगा ना कि ये मॉडल जो है।
यस, पाश्चात्य है। हाँ। हाँ, तो आप हमारे जो संविधान है, हमारा जो अर्थशास्त्र आज जो हम अर्थशास्त्र बोल के जो मानते हैं वो राइट्स बेस्ड है।
जी। हम्म।
तो आप कॉन्स्टिट्यूशन को देख लें तो चैप्टर थ्री पार्ट थ्री जो है तो it is basically rights based. तो हम क्यों ड्यूटी बेस्ड पे नहीं जा रहे?
बिल्कुल। अधिकारों की चर्चा होती है, कर्तव्यों की चर्चा नहीं होती।
कर्तव्य के नहीं। अगर आप महाराष्ट्रियन हैं, मैं तमिलनाडु से हूं, अगर आपकी भाषा और हमारी भाषा में शायद कहीं भी मिलावट नहीं हो सकती है, लेकिन अगर आपको मैं ये बोलूं कि कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, आपको समझ में आ जाएगी, मेरे मेरे यहाँ में सबको समझ में आ जाएगी।
बिल्कुल।
ये क्यों आती है? क्योंकि हम जो हैं एक कर्तव्य के अंतर्गत समाज को हमने बनाया, लेकिन हमारे संविधान जो है अधिकारों के अंतर्गत बनाया। तो एक that is why Indians और भारतीय जब इंडियंस होते हैं हम हक की बात करते हैं, अधिकार की बात करते हैं, लेकिन भारतीय होने के नाते हम अपने कर्तव्य की बात करते हैं।
हम्म
तो एक पैराडॉक्स हो रही है, कॉन्ट्रडिक्शन हो रही है, इसका हमने समाधान कर पे हमने बुक लिखा है।
हम्म। अच्छा, इस इस विषय पर आपकी चर्चा है।
इस विषय पे इस अर्थ अर्थशास्त्र से हमने स्टार्ट किया, लेकिन संविधान पे हमने एंड किया है।
बहुत बढ़िया, यानी अधिकारों की ज्यादा चर्चा ना हो, कर्तव्यों की चर्चा हो।
हर एक आदमी ये करे तो शायद ये राष्ट्र का एक पुनर्निर्माण बहुत शीघ्र हो जाएगा।
जी जी जी। ये आपकी जो किताब है थोड़ी फिलोसॉफी की तरफ झुकने वाली है थोड़ी। इसके पहले आपने जो कई किताबें लिखी उसमें राजनीति का प्रभाव ज़्यादा है। डॉक्टर मनमोहन सिंह पर आपने एक किताब लिखी, हाँ जी, उस पर बहुत चर्चा भी हुई।
Doctor Manmohan Singh, a decade of decay.
तो एक राजनीति टिप्पणी करना मेरे ख्याल से आपको ज़्यादा पसंद है।
देखिए, सब पर टिप्पणी करना है <laughs> कि टिप्पणी करना तो अपना स्वभाव है। राजनीति पर करें तो अर्थशास्त्र पर भी करें, फिलोसफी पर भी करेंगे, तो इसमें हमको कोई ऐतराज़ नहीं हो रही है या हमको कोई पाबंदी की कोई महसूस हो रही है। बट हाँ, जब मनमोहन सिंह के बारे में मैंने लिखा था 2013 में, तो मनमोहन सिंह जी के बारे में इस इसलिए लिखना पड़ा कि इतना स्कैम हो रहे थे। 2013 में राष्ट्र तो ऊब चुका था कि रोज एक ना एक स्कैम, एक ना एक इल्ज़ाम उन पे लगता था और कहीं एक मायूसी छा गई थी सारे राष्ट्र पर। उस पर हमने मनमोहन सिंह को दोषी ठहराया और उन उन पे मैंने टिप्पणी करके एकदम, लेकिन श्रद्धापूर्वक, ना मैं, मैं कभी मैं प्रधानमंत्री का एक
डिग्निटी उनकी।
डिग्निटी को मैंने कभी उनसे सवाल किए थे, उनसे सवाल करने का हक मेरा पास था, सभी के पास है, तो उस उस डिग्निटी को मैंने कभी भंग नहीं किया, लेकिन मैंने उनसे बहुत ही प्रश्न पूछा था जिसका आज भी मुझे उत्तर नहीं मिला है।
जैसे कुछ सवाल आपको पूर्व प्रधानमंत्री के बारे में आपको लगा कि उनसे पूछने चाहिए, अभी के जो प्रधानमंत्री है नरेंद्र मोदी जी, उनके बारे में कुछ सवाल मन में उठते हैं क्या, और उनके बारे में कोई किताब लिखने का कोई योजना है क्या?
बहुत सारे हैं, लेकिन देखिए एक लॉयर हूँ और बहुत सारे कॉरपोरेट्स का सलाहकार भी हूँ, तो टाइम मिलना बहुत ही, किताब लिखना एक कोई मामूली काम नहीं है, तो बहुत टाइम लेना चाहिए। इस बुक मैंने 10 साल पहले सोच रखा था, रिटेनिंग बैलेंस, लेकिन लॉकडाउन में मुझे लिखने का पूरा टाइम मिल गया था, तो छः महीने का बहुत ही एकदम विश्राम से एकदम लिख सके थे। लेकिन उतना टाइम अगर कोई और किसी कारण में मुझे मिल जाएगा, <laughs> भगवान करे ऐसा ना हो, लेकिन अगर मुझे कुछ टाइम मिल गई तो मैं ज़रूर माननीय श्री नरेंद्र मोदी पर भी लिखना चाहता हूँ।
वापस लॉकडाउन लगाना पड़ेगा। आप कई साल दिल्ली में प्रैक्टिस कर रहे हैं और राजनीति से आप डायरेक्ट जुड़े हुए नहीं, लेकिन राजनीति के बहुत करीब आप रहे हैं।
तो मनमोहन सिंह जी के इरा के बारे में आपने एक बताया कि ऐसा वातावरण था कि निराशा का वातावरण था, रोज अखबार खोलो कि नया करप्शन की चर्चा हो रही है। जब उस पीरियड को आप इस पीरियड से कंपेयर करते हैं, आप मनमोहन सिंह जी के कार्यकाल को अब मोदी जी के कार्यकाल से कंपेयर करते हैं, तो क्या लगता है कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ है, कुछ अच्छा हो रहा है या और गलत हो रहा है?
बहुत सारे इम्प्रूवमेंट हुई है और जिस तरह से इम्प्रूवमेंट हो रही है, अगर निराशा कहीं है तो इम्प्रूवमेंट ज़्यादा होनी चाहिए, इसी पर निराशा है।
अच्छा।
निराशा ये नहीं है कि इम्प्रूवमेंट नहीं हो रही है, दस के बदले सात हो रही है तो तीन का एक निराशा है, लेकिन सात तो हो रही है, ये तो मुझे मानना पड़ेगा। दूसरी बात यह है कि मैं मोदी जी को एक ऐसा बताऊंगा कि राम राज्य उन्होंने नहीं दिया है, लेकिन इक्ष्वाकु वंश का उन्होंने स्थापना की है। राम राज्य अलग बात है, जहां सब कुछ ठीक होती है, सब कुछ एकदम चलती है अपने आप, वो तो अभी हम इस राष्ट्र पे अभी आज आज के स्तर पर हम नहीं देख पा रहे। लेकिन उन्होंने इक्ष्वाकु जो राम के पूर्वज थे, उन्होंने राम का जो वंशज का स्थापना की थी, तो उसका ये भी स्थापना हो गया है। Very important thing is Hindu vote bank का एक कंसोलिडेशन देखने को मिल रहा है। ये very big issue that Hindus are feeling empowered. Hindus को अपनी वोट का एक ताकत महसूस हो रही है। दक्षिण से लेकर कश्मीर तक, कांडला से लेकर कोहिमा तक आप देखिए, सबको एक गर्व हो रही है, फख्र हो रही है कि हम हिंदू हैं और हमारा वोट का एक ताकत है।
ऐसी चार बातें बताइए कि जिससे आप आपको एक व्यक्तिगत रूप से मैं हिंदू हूँ और ये बातें मोदी गवर्नमेंट ने की।
थ्री थ्री सेवेंटी तो सबसे बड़ी बात है, तो उन्होंने कर दिखाया। तो थ्री सेवेंटी हमारे संविधान पे एक धब्बा था, उसको इन्होंने हटा दिया है। अच्छा, दूसरा था राम राज्य, राम राम मंदिर का जो स्थापना। राम मंदिर की स्थापना तो हम बहुत साल 400-500 साल से चल रहा था, और अकस्मात ये हुआ कि 2019 में इन्होंने इसका ईंट भी रख दिया, बुनियादी ईंट रख दिया है। अभी इसका एक भव्य मंदिर का एक चल रहा है। तो एक जमाने भी था जब मैं कॉलेज में था और एक मायूसी भी छाई हुई थी कि क्या हम अपने जीवन भर में एक भव्य मंदिर का स्थापना देख सकें, हो गया है।
देख सकें, सही बात है, बिल्कुल बिल्कुल।
तीसरी बात ये देखिए कि आ, जो कानून व्यवस्था है, भारत में जो कानून व्यवस्था थी इतनी बड़ी हमारे ऊपर एक शंका आ रही थी कि देश की अखंडता पर प्रश्न उठ रहे थे कि इस्लामिक टेररिज्म का एक बड़ा हिस्सा हमारे देश से ऑपरेट कर रहे थे और देश की अखंडता पर बड़े प्रश्न उठ रहे थे। This is why Manmohan Singh a decade of decay में टेररिज्म और इंटरनल सिक्योरिटी पर हमने भी बात की थी। तो इसका एक बड़ा ध्वंस हुआ है। मैं ये नहीं हूँ कि पूरा खत्म हो चुका है, देश एकदम सुरक्षित है, लेकिन इस पे बहुत ही ठोस कदम उठाए गए हैं और इसका एक समाधान आ रहे। और आर्थिक विषय पर आप देखिए, हाँ मुझे आर्थिक विषय पर मैं बोलूँगा कि इसमें ही थोड़ा मोदी जी और कुछ काम करना चाहिए, लेकिन जितना हुआ है वो प्रशंसा उसमें प्रशंसा आपको करनी ही चाहिए। इसमें उन्होंने बहुत सारे, जैसे कि बैंक के आर्थिक विषय थे, बैंक के जो बैलेंस शीट थे बहुत ही खराब थे, इतने लोन दिए गए थे वो खराब हो रहे थे, उसका सब कुछ कहीं ना कहीं समाधान थे।
एनपीए रिकॉर्ड लेवल पर
दस बारह टके से वो अठारह टके तक भी चली गई है। हाँ, इसका और भी कुछ करना है, लेकिन अभी कार्यकारिणी इनके और तीन साल भी हैं, श्रेष्ठ हैं, और उन पे मुझे उम्मीद है कि और कुछ और आने वाले बजट में भी कुछ इसका कुछ समाधान निकालेंगे।
अर्थनीति से राजनीति से अर्थनीति के पास मैं जा रहा हूँ, लेकिन उस उसके पहले आपने जो टेरर का एक उल्लेख किया, भारत में इस्लामिक टेरर का एक बहुत बड़ा वातावरण था। अभी तो फिलहाल वो उस प्रकार का वातावरण कहीं पर दिख नहीं रहा है, कहीं पर बम नहीं फट रहा है, लोग खुद को सुरक्षित महसूस कर रहे हैं।
सुरक्षित महसूस कर रहे हैं।
लेकिन इसी माहौल में एक पंजाब में हमने एक थोड़ी अलग आवाज उठती हुई देखी, खालिस्तान के बैनर प्लाकार्ड पंजाब में उठते हुए देखे, वही लोग हमने दिल्ली में भी देखे, वही लोग हमने किसान आंदोलन में भी देखे। तो क्या लगता है कि इस फ्रंट पर, यानी खालिस्तान के फ्रंट पर गवर्नमेंट थोड़ी कमजोर पड़ रही है या ऐसा कुछ?
देखिए, ये किसान आंदोलन जो है, मैं तमिलनाडु से हूँ, मेरे किसान तो कुछ, मेरे किसान भाइयों ने कभी इसके आंदोलन नहीं किए। आप महाराष्ट्र के हैं, महाराष्ट्र में तो कुछ नहीं हुआ। उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल, गुजरात, कर्नाटक, आंध्रा, यहाँ सब किसान हैं, ये इनके तो कुछ लगी नहीं। पंजाब की कुछ ऐसे, पंजाब और शायद थोड़ा वेस्टर्न यूपी और हरियाणा के फार्म, ये, ये सौ किलोमीटर के एक रेडियस में मुझे लगता है कि कुछ के किसानों को किसी ने भ्रम में लाया और इसको लेके उन्होंने कुछ पॉलिटिकल इश्यूज लाके खड़ा कर दिया। बट खालिस्तान मूवमेंट जो है is not a mass movement. Khalistan movement is only an irritating movement. इसको हम टेरर मूवमेंट से जोड़ नहीं सकते हैं आज। हाँ, एक आज जैसे कि पिछले साल 26 जनवरी को जो कुछ भी हुआ था, हाँ वो थोड़ा इसलिए मैं बोलता हूँ ना, इक्ष्वाकु का एक स्थापना हो रही है, राम राज्य अभी तक नहीं पहुंचे, इसलिए मैं अपना शब्द को बहुत सोच समझ के मैंने यूज किया था। एक जो जगह में हाँ हो सकती है, जैसे कि पुलवामा में हुआ था, कहीं पिछले एक दो टेरर अटैक तो हो ही जा रहे हैं। टेररिस्ट को साल भर में एक बार सक्सेस होना है, आपको हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड प्राप्त होना है, पास सिक्योरिटीज को हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड मिलनी चाहिए, टेररिस्ट को एक मार्क भी मिल गया ना वो पास हो जाते हैं। तो इसीलिए ये कहना कि कुछ नहीं हुआ वो नहीं मान रहा हूँ, लेकिन हाँ ये तो सुरक्षा बल तो हमारे पूरे सतर्क हैं, कितना बढ़िया काम हो रहा है, इसको तो हम सराहनीय ही मानते हैं।
अर्थनीति के बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं। हाँ। अर्थनीति के आप विशेषज्ञ है और आप इस विषय पर भाष्य भी करते रहते हैं हमेशा। मोदी गवर्नमेंट के जो सपोर्टर भी है या जो मोदी जी को चाहते हैं, वो कई बार इस फ्रंट पे सरकार पर टीका करते हैं और उनको लगता है कि इस फ्रंट पर गवर्नमेंट कुछ ज़्यादा या वैसा काम नहीं कर रही है जिसे अदर फ्रंट पर कर रही है। जैसे डिफेंस के फ्रंट पर हमने बहुत अच्छा किया है, इंफ्रास्ट्रक्चर के फ्रंट पर बहुत अच्छा किया है।
इंटरनल सिक्योरिटी में किया है।
बिल्कुल, वैसे इकोनॉमी के फ्रंट पर ये थोड़ी सरकार कमज़ोर पड़ रही है, इस प्रकार का एक जो वातावरण है। तो ये जो विषय है, अभी एक तारीख को हमारी अर्थमंत्री बजट पेश करने वाली है, तो उस संदर्भ में इस प्रश्न का उत्तर चाहूँगा मैं आपसे।
सर ये एक जो बोलते हैं अर्थशास्त्र जो है एक साइकोलॉजिकल है। मास साइकोलॉजी को आपको पॉजिटिव रखना है, बहुत ही बड़ा मुश्किल काम है। और इस सरकार ने जहाँ जहाँ इन्होंने हस्तक्षेप किया है तो स्मॉल व्यापारी, एमएसएमई, प्रोफेशनल, इन सबको बहुत जोर से चुभा है। तो ये जो लोग हैं बीजेपी के traditional voters, small businessman, MSMEs, professionals, ये सब बीजेपी के आइडियोलॉजी को मानते हैं, बीजेपी की तरफ से बड़ी रूप से इनको सपोर्ट करते हैं, फंड करते हैं, कॉरपोरेट्स लोग इनको बहुत बढ़िया रूप से मानते हैं। जब 2013-14 में सरकार बनी थी, मैंने एक जगह में मैं किसी से बात कर रहा था तो मैंने बोला कि उन्नीस में मैंने इतना साल से हमारा आज़ादी की आंदोलन चल रही थी, आज़ादी आ भी गई, लेकिन जब आज़ादी आई तो हमको आज़ादी को कैसा उसको लेना है, क्या करना है, इसका एक ढांचा भी नहीं था। हम आज़ादी चाह रहे थे, तो इसलिए हमने क्या किया, संविधान लिखने बैठे तो हमने आगे पीछे देखा कि संविधान कैसा लिखा जाएगा। हमने फ्रांस को देखा, इटाली को देखा, जर्मनी को देखा और ब्रिटेन को देखा, वहाँ से कुछ लाए और सबको मिला जुला के एक संविधान बना दिया। इसी तरह बीजेपी भी सत्तर साल से चाह रही थी कि एक विकल्प हो, हम एक विकल्प विकल्प रखें तो विकल्प का ये मतलब नहीं है कि नेहरू प्रोग्राम को आपने दीनदयाल उपाध्याय प्रोग्राम का नामकरण बदल दिया, तो इसका इसका मतलब नहीं है कि आपने विकल्प लाया। तो विकल्प का जो अर्थशास्त्र, अर्थ का जो एक ढांचा है, इसका एक विकल्प बीजेपी ने शायद सोचा नहीं। सत्ता पाने के लिए इन्होंने जो कुछ भी किया किया, लेकिन जब सत्ता पकड़ने के बाद जो करना चाहिए इसका शायद अभी तक बड़ी पैमाने में चर्चा बीजेपी के अंदर नहीं हुई है। तो इसलिए ये जिस विषय पे एक देख रहे हैं, एक काम चलाऊ सरकार है, वो अर्थव्यवस्था के अंतर्गत क्या क्या करना चाहिए।
जो टैक्सेस हैं, डायरेक्ट टैक्सेस और इनडायरेक्ट टैक्सेस, जीएसटी है और इनकम टैक्स है, जिस तरह से ये टैक्सेस लेते हैं, मैं अंग्रेजी में कहूंगा, आपका wisdom tooth is being removed without anaesthesia.
Okay,
इतनी इतनी कड़वी रूप से टैक्स लेते हैं, पेनफुल है।
पेनफुल।
इसको बहुत ही सुखदायक बनाया जा सकता है। ये क्यों नहीं कर रहे हैं? मैंने टैक्स वही की वही हो सकती है, लेकिन पेनफुल रूप से रहते हैं। इससे जीएसटी, अभी किसी भी चार्टर्ड अकाउंटेंट के पास ऑफिस जाइए या किसी लॉयर के पास जाइए या किसी स्मॉल बिजनेसमैन के जाइए, उनका प्रथम सर्वश्रेष्ठ प्रॉब्लम है जीएसटी भरवाना या इनकम टैक्स भरवाना। ये टैक्स देने के लिए इस इस देश में बड़ा प्रॉब्लम हो गया है। टैक्स टैक्स से भागने के लिए नहीं, टैक्स देने के लिए अगर आप ईमानदार हैं और टैक्स देना चाहते हैं तो ये प्रॉब्लम है। मैं एक और दूसरा उदाहरण दे रहा हूँ, सात आठ साल में बैंकर्स ने जिस तरह से इनके साथ व्यवहार हुआ है, वे एक बोलते नहीं है, लेकिन ये तो सार्वजनिक है, मैं बोलूँगा क्योंकि मुझे तो बोलने का अधिकार है और टिप्पणी करने का एकदम अधिकार है, जाने जाते हैं, अपने मन की बात बोल देता हूं।
और बोलने के लिए आप जाने जाते हैं।
और मैं बोलता हूं कि लोन से घबराते हैं। आप जाकर साइकिल लोन लेंगे, कार लोन लेंगे, हाउसिंग लोन लेंगे, इतना तो मैं दूंगा, लेकिन आप अगर बिजनेस के लिए आप कुछ लोन लेना चाहते हैं तो गुम फिरा के बोल देंगे आपकी कमीज में काले कपड़े हैं, सफ़ेद कपड़े हैं, मैं नहीं दूंगा। ये कुछ कारण लेके सो बैंक का जो क्रेडिट आउटफ्लो है इंडस्ट्री की ओर, नई इंडस्ट्री की ओर नहीं कर जा रही है, ये एक बड़ा समस्या है। तो टैक्सेस भरने का एक समस्या है, बैंकिंग का एक समस्या
लेकिन ये जो सरकार ने कई स्टार्टअप के लिए योजना लाई, जैसे मुद्रा लोन है या अन्य माइक्रो फाइनेंस, मिनी फाइनेंस, इस प्रकार की जो गवर्नमेंट की स्कीम है, तो आपको क्या लगता है वो पर्याप्त नहीं है?
पर्याप्त नहीं है। और मैं ये मानता हूं कि अगर प्रधानमंत्री अगर इस उनके ऑफिस से कोई इस प्रोग्राम को सुन रहे होंगे तो आपके चैनल के माध्यम से मैं उनको एक ही बता देता हूं कि जो आपके पास में अंक आते हैं, स्टैटिस्टिक्स आते हैं, उस पर थोड़ा गौर कीजिए। यानी कि उस पर इतनी मुद्रा लोन पर इतनी चर्चा हो रही थी 2017-18 तक, उसके बाद तीन साल तक प्रधानमंत्री ने खुद मुद्रा लोन के बारे में बात नहीं की है।
बरोबर।
ओके, उसी तरह रोजगार, आप जब बोलते हैं कि इतनी सरकार में इतनी अपॉर्चुनिटीज है, इतना कारोबार बढ़ रहा है, लेकिन आज भी जॉब अपॉर्चुनिटीज यूथ के लिए, पढ़े लिखे यूथ के लिए बड़ा प्रॉब्लम है। So these are pain points, इसको इसको एड्रेस करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
अच्छा।
ये, ये अगर आप आग बंद कर लेंगे, बोलेंगे कि दुनिया तो एकदम अंधकार हो गई है, इससे अंधकार नहीं होती है।
लेकिन एक उसमें सबसे बड़ा हर्डल जो मुझे दिख रहा है, गवर्नमेंट जब कुछ बड़ा करने की कोशिश करती है, जैसे लैंड रिफॉर्म करने की कोशिश की, तो फिर भले इस गवर्नमेंट के पास मेजोरिटी है, नंबर्स अच्छे हैं राज्यसभा में, लोकसभा में, लेकिन लोग फिर रास्ते पर उतर आते हैं, रास्ते ब्लॉक करना, हड़ताल करना, इस प्रकार से जो विरोधी पक्षों की एक प्रक्रिया शुरू हो जाती है, उससे पूरा वो रिफॉर्म्स की जो गवर्नमेंट की इनिशिएटिव है वो पूरी ठप हो जाती है। तो फिर इसको गवर्नमेंट कैसे ओवरकम कर सकती है?
आपने आठ साल का कार्य करने में इस सरकार की सबसे बड़ी कोहिनूर जो मानी जाती है वो 370 धारा 370 का
हम्म।
बंद करना, उसमें भी लोग आए थे, उसमें भी आपके यही विपक्ष थे।
हम्म। बिल्कुल।
उसमें विपक्ष तो पाकिस्तान से नहीं आए थे या चाइना से नहीं आए थे, इसी एनसीपी, इसी शिवसेना, इसी एडीएमके, एडीएमके, इसी के साथ तो आपको काम करना पड़ा। लेकिन आपने एक दिन सोच लिया कि पाँच तारीख अगस्त को आपने सोच लिया कि 300 धारा 370 का हम ठप करेंगे, ठप कर दिया,
नहीं, लेकिन जैसे मैं आपको बता रहा हूँ कि डिमोनेटाइजेशन है अभी, हाँ, लेकिन अभी प्रोसेस में भी कुछ नाम है।
कर दिया, कर दिया सर, वो कर दिया।
हाँ,
लेकिन ऐसा नहीं कि आप करके उसके बाद दो दिन के बाद आप पीछे आ गए। जब करना चाहते हैं, जीएसटी तो कर दिया है, जीएसटी जीएसटी तो छह साल से अभी भी अधूरा है, रोज उसमें कुछ ना कुछ बदलाव आ रही है, कुछ ना कुछ उसकी उद्धार हो रही है, चल रही है, लेकिन आपने चाहा तो कर ही दिया। कहने का मतलब है कि जब आप चाहते हैं और प्रधानमंत्री और गृह मंत्री ने तय कर लिया कि होना है तो हो रही है, जब उनके अंदर कुछ आशंका पैदा हो जाती है तभी नहीं हो रही है। तो बाहर में विपक्ष तो विपक्ष का काम करेंगे, आपसे कब से सहमत होंगे, किस बात में सहमत होंगे? किसी बात में तो विपक्ष सहमत नहीं होगी। कल ऐसा हो कोई विरोधी राष्ट्र हम पर हमला भी करें तो आज की जो विपक्ष है इस सरकार के साथ नहीं हाथ देगी, ये तो मेरा मानना है।
बिल्कुल।
तो आप क्या विपक्ष पर झुकेंगे, क्या आप अपना काम करेंगे? सबसे बड़ा एक राष्ट्र का खतरा जब होता है कि कोई और एक देश हम पर हमला करता है, तभी ये हम मानते हैं कि आज ये विपक्ष हमारे साथ नहीं देगी, उनके साथ ही देगी। इस ऐसी विपक्ष को रख के आप कुछ सोच भी नहीं चाहिए, आपको इसके उसके आउटसाइड में काम करना चाहिए। और यही हुआ कि 370 में किस विपक्ष ने आपका हाथ दिया, डिमोनेटाइजेशन में किस विपक्ष ने आपका साथ दिया, कर दिया आपने।
और जो करना था कर दिया, सीएए आप लाइए, देश आपके साथ है।
और एक आ, सवाल जो मेरे जहन में है मैं पूछना चाहूँगा, क्रिप्टो के बारे में बहुत सारी चर्चा है, अभी संसद के सेशन में भी इस विषय में कानून लाने की बात हुई है, तो क्या लगता है यानी बाहरी दुनिया में, यानी बाहर के बा, भारत के बाहर क्रिप्टो करेंसी में जितना लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, तुलना में भारत में क्या चित्र है आपको लगता है, और ये भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए कितना सही है, कितना गलत है, होना चाहिए नहीं होना चाहिए, इस पर क्या रेगुलेशन होना चाहिए, आपको क्या लगता है?
एक राष्ट्र का चिन्ह उसकी आर्मी और उसकी करेंसी पे होती है।
बिल्कुल।
उस आर्मी को क्या प्राइवेटाइज कर सकते हो?
नहीं कर सकते।
एयर इंडिया की प्राइवेटाइज हो सकती है, होटल्स की प्राइवेटाइज हो सकती है, कल चाहते हो तो गेल सेल सबको आप प्राइवेटाइज कर सकते हो, लेकिन वायुसेना को आप प्राइवेटाइज कर सकते हो, सेना को आप प्राइवेटाइज कर सकते हो, उसी तरफ क्या आप रुपी को प्राइवेटाइज कर सकते हो? Crypto currency is privatisation of the rupee, और ये बाहर की बात नहीं है। अभी पंद्रह हजार से ज्यादा क्रिप्टो करेंसीज वर्ल्ड वाइड घूम रहे हैं और 200 देश है, यानी 200 देश की जो करेंसी होती है, 200 करेंसी थी। अभी 200 देश में अभी they are now having 15,000 currencies, crypto currencies. It is privatisation of currencies. और इसमें अभी कहा जाता है कि भारत में बिटकॉइन का जो ट्रेडिंग होता है ग्लोबल लेवल में, उसमें 60% तक इंडिया से ट्रेडिंग होती है।
Six zero.
Six zero. कोई स्टैटिस्टिक्स इसका कोई ऑथेंटिक नहीं है, मैं ये भी बोल देता हूँ, लेकिन जो विशेषज्ञ हैं जिससे मैं बात कर रहा हूँ उनका कहना है कि 60% जो है, आप बिहार के गांव से, ये मैंने खुद सुना है, बिहार के गांव से, देहात से, जो हम सोच भी नहीं सकते कि वहाँ जैसे एकदम देहाती लोग बिटकॉइन पर इन्वेस्ट कर रहे हैं, क्रिप्टो करेंसी पर इन्वेस्ट कर रहे हैं, और इसका कहीं ना कोई अनुशासन है, ना कोई अभी कहीं इसका कोई पाबंदी है। ये करना चाहिए था 2014 से 17 तक, अगर आप उस पर हस्तक्षेप करते हैं तो कुछ हो सकता है। अभी इसको बैन भी नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये टेक्नोलॉजी ड्रिवन है। क्या आप पोर्न को बैन कर सकते हैं? हाँ, बोल सकते हैं कि ये मत देखिए, कितना भी करें तो दूसरे इससे ऑप्शंस है।
लोगों के पास ऑप्शन
तो ये आज वहां तक चला गया, मीनिंगफुल हस्तक्षेप आज नहीं हो सकती है। तो सरकार को कुछ रेगुलेशंस लानी पड़ेगी। आपने News में पढ़ा होगा, हमारे तमिलनाडु के एक मिनिस्टर के पास बावन करोड़ का क्रिप्टो करेंसी पाया गया। बावन करोड़ वो सिर्फ क्रिप्टो करेंसी, माने उनकी डिस्प्रोपोर्शनेट एसेट नहीं, डिस्प्रोपोर्शनेट एसेट में बावन करोड़ का क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट है। तो कितने ये आज ब्यूरोक्रेसी करप्ट पीपल के पास एक साधन हो गया है जो वेस्टेड इंटरेस्ट है, जो इसको यूज़ करके अपना जो घूस का पैसा है बाहर अंदर
और जिस जिसका कोई उपयोग डेवलपमेंट प्रोसेस में नहीं हो सकता। In fact terror funding, drug funding के लिए क्रिप्टो का यूज
वो सब इस पे यूज़ हो जाता था, यूज़ हो रहा है। सो, पहले तो करप्ट फंडिंग जहाँ जहाँ करप्ट है तो वहाँ वहाँ नार्को टेरर सब आ जाएगा, और जहाँ जहाँ नार्को टेरर है वहाँ करप्ट पैसा भी। जैसे कि आपको पता है कि बॉम्बे बम ब्लास्ट 93 में जो people who are actually smugglers they brought in the RDX. तो आरडीएक्स कोई अलग से रूट से नहीं आता है और कस्टम्स का जो गोल्ड है स्मगल वो अलग रूट से नहीं आता, दोनों एक ही साथ जुड़ जाते हैं। तो यही प्रॉब्लम है कि क्रिप्टो का आज इतना बड़ा मार्केट हो गया है इंडिया के अंदर, अगर मार्केट टूट भी गया तो प्रॉब्लम है, मार्केट को अगर आप आ, कुछ हस्तक्षेप करेंगे उसमें भी प्रॉब्लम है, लगाम लगाएंगे वो भी प्रॉब्लम है,
इससे क्या देश की इकोनॉमी को इससे क्या खतरा या देश की सुरक्षा को इससे क्या खतरा हो सकता है?
बहुत कुछ है। तो आप पूरा का पूरा अनोनिमिटी में काम होता है, आपको पता नहीं है किसने किसको पे किया है, क्यों पे किया है। आप जब रोकड़े आपको मैं एक लाख रुपया देता हूँ, किसी को पता नहीं होगा कि मैं कहाँ किसने आपको दिया है, इसी तरह तो घूस चलती है। Terror funding and other funding for outside agencies जब क्रिप्टो में हो जाएगी तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि किसने किसको पे किया, क्यों पे किया। और इसमें फॉरेन एक्सचेंज का भी इन्वॉल्वमेंट है। ईडी इसमें क्यों अभी तक चुप्पी बैठी है, मुझे समझ में नहीं आ रही है। और you ED, RBI, FIU ये सब अभी एकदम ना चिल्ला भी सकते हैं ना वो चुप भी बैठ सकते हैं।
शायद उनके पास इसका कोई उपाय नहीं होगा,
हाँ वो भी है, लेकिन
क्योंकि ये चीज़ें टेक्नोलॉजी बेस्ड होने के कारण नियंत्रण में है ही नहीं।
उनके बट बट सी ऐसा नहीं है कि कुछ किया नहीं जा सकता है, बहुत सारे इश्यूज हैं जो किया जा सकता है। जैसे कि खुला खुल्लम इतने एक्सचेंजेस हैं जहां में ये चल रही है जो इंडियंस मैन कर रहे हैं। आप इन इसका एक्सचेंजेस को आप बंद कर सकते हैं कि फॉरेन से हो। जब फॉरेन में जाएंगे तो you have to use foreign exchange, तो फॉरेन एक्सचेंज का आप आ, उसका जो मिलने का जो एक प्रतिक्रिया है उसको आप बंद कर सकते हैं। तो टफ कर सकते हैं, you can not ban it और you can not say that nothing will be done, but इसका एक अंकुश तो बहुत ज़बरदस्त अंकुश लगा सकते हैं।
और फिर एक बार बजट की दिशा में हम लोग जाते हैं। अभी एक तारीख को जो बजट है उसमें आपकी क्या अपेक्षा है कि क्या हो सकता है बजट में?
देखिए ये ये सरकार तो हिंदू राइट मानती है, इकोनॉमिकली ये पॉलिटिकल लेफ्ट है, इकोनॉमिकली ये लेफ्ट की तरफ है।
ओके।
तो मेरे हिसाब से कुछ टैक्सेस की टिंकरिंग होगी, कुछ राहत हो सकती है, वेरी माइनर राहत फॉर स्मॉल लेवल में। इनकम टैक्स की जो न्यूनतम छूट है कुछ उसमें कुछ और बढ़ सकती है। शायद कैपिटल गेन्स टैक्स ज़्यादा हो सकती है। दिल्ली में तो बड़ी चर्चा हो रही है कि वेल्थ टैक्स आ रही है, कुछ जो उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में तक थी उसका एक पुनरागमन हो सकता है। तो वो जिस तरह से नाइनटीन सेवेंटीज़ एटीज़ में इनकम टैक्स वेल्थ टैक्स थी उसका एक आ सकता है। तो everybody will be looking at fiscal deficit. अगर फिस्कल डेफिसिट सात टके के अंदर रख सकती हैं माननीय वित्त मंत्री तो बहुत अच्छा है, because अभी और एक्सपेंडिचर का तो काबू नहीं हो रहा है और इनकम तो अभी 2020 से अभी आज भी बहुत कम है। So all these factors put together, fiscal deficit will be a big issue. Taxes का टिंकरिंग होगा, शायद वेल्थ टैक्स आएगा ये बताने के लिए कि हम सार्वजनिक और न्यूनतम वर्ग के साथ हैं, more a political statement than an economical statement. और सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि जितना इन्होंने पैसा खर्च किया, जैसे कि जो सोशल सेक्टर है उसमें तो ये इतना मैंने इसमें एक एम्फेसिस होगा कि हम, क्योंकि यूपी की इलेक्शन तो 10 दिन के बाद है, तो ये थोड़ा ग्राहक के लिए एक अट्रैक्शन भी होगा।
बिल्कुल। अ, लेकिन क्या लगता है कि गवर्नमेंट ने जो डबल डिजिट जीडीपी की घोषणा की थी, पाँच ट्रिलियन इकोनॉमी की घोषणा की थी, तो उस दिशा में इंडस्ट्री यानी एक्सपोर्ट बढ़े, इंपोर्ट कम हो जाए, इसके लिए कुछ होने की संभावना यानी आपने जो बताया उससे तो लग नहीं रही है।
तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का आज मैं कहीं आंकड़ा देख रहा था कि चीन के साथ हमारा आयात जो है 100 बिलियन से भी ऊपर है और निर्यात जो है वो 25 या 20 बिलियन डॉलर है, यानी ट्रेड डिफिसिट जो है 70 से भी ज़्यादा है, 70 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा चीन से है। और चीन से हम जो ला रहे हैं वो ऐसी नहीं है कि हाई टेक्नोलॉजी आइटम्स ला रहे हैं, फ़ोन ला रहे हैं या कुछ चश्मे के जो फ्रेम्स बैड भी वहाँ से आते हैं, या होली के पाउडर ला रहे हैं, या गणपति मूर्ति ला रहे हैं, यानी कि गणपति का जो नाक है थोड़ा दबा हुआ है लेकिन गणपति वहीं से ला रहे हैं।
मच्छर मारने के बैट भी।
तो ये एक बड़ी समस्या है कि हम क्यों मैन्युफैक्चरिंग को हम उतना बढ़ावा नहीं दे सकते हैं। तो मेरा सिर्फ एक दो मापदंड है, जैसे आप डॉक्टर के पास जाओगे तो डॉक्टर आपका देखेगा टेम्परेचर 98.4 बीपी ठीक है तो बोलेगा आम तौर पे आप ठीक है। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर जो है यही एक बड़ा सवाल है मोदी जी का। और अगर अगर हम इसको मापदंड में रखें और देखें कि कितना इसमें प्रगति हुई या नहीं हुई, जब 2012 में मनमोहन सिंह थे, उन्होंने घोषणा की अगले 10 साल में मैन्युफैक्चरिंग का जो शेयर है जीडीपी में हम 15 टके से 25 टके तक ले जाएँगे, यानी कि आज तक हमको 25 टके तक पहुंचना चाहिए था उस रिपोर्ट के अंतर्गत, लेकिन आज की स्थिति है कि हम वही 15 टके पर ही हैं। यानी कि मैन्युफैक्चरिंग जो है हम उस पर हम ज़्यादा जोर नहीं दे सके। और मैन्युफैक्चरिंग जब आगे बढ़ेगा तब आपका जॉब, आपका इन्फ्लेशन, आपका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का जो ट्रेड डेफिसिट, रुपी का स्ट्रेंथनिंग, सबका समाधान एक ही लेवल में है जो आप मैन्युफैक्चरिंग को आप उद्धार करेंगे। दस साल के बाद मुझे अफसोस है, बारह से मैं लगा जिसमें आठ साल मोदी जी की है, दो साल मनमोहन जी की है, उसमें ज़्यादा उस पर गौर नहीं किया गया है। और ये मापदंड में मैं चाहता हूं कि सरकार थोड़ा ध्यान दे और इसको पंद्रह को शायद जब तक हम पच्चीस या तीस तक नहीं ले जाएंगे, ये पाँच ट्रिलियन जो इकोनॉमी आप बोल रहे हैं वो होगी, बट इतनी देर के बाद होगी। और जब होगी तो rich will get richer and poor will remain poor. जो एक समानता की हम बात करते हैं, सोशल इक्विटी की हम बात करते हैं, उसका एड्रेस नहीं होगा। मैन्युफैक्चरिंग से ही आपको आगे बढ़ना है।
वेंकटेश जी, इकोनॉमी ये बहुत डिफ़िकल्ट विषय है और इस विषय पर आपने बजट के पूर्व इस चर्चा में बहुत आसान शब्दों में लोगों को, हमारे दर्शकों को एक्सप्लेन करने की कोशिश की है और आपने बहुत बढ़िया जानकारी दी। हमने अर्थनीति के बारे में बात की, राजनीति के बारे में बात की। आप News Danka के स्टूडियो में आए, अपना कीमती समय दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते।
थैंक यू, थैंक यू, नमस्ते।